जिन्देगी के हर कदम पर हमको मोटिवेशन की जरूरत होते हैं यार करो उस पल को जब तुम पेदा हुए थे सिर्फ तुम रोरे होते थे और बाकी सब जस्न मना रहे थे जब तुम दुनिया को छोड़के जाओगे कुछ ऐसा करके जाओ कि तुम जस्न मना रहे और बाकी सब तुमारे लिए रोएगे जिन्देगी में ऐसा कुछ भी काम नहीं है जो असंबद है और सब कुछ हम कर सकते हैं जो सब कुछ हम सोच सकते हैं और सब कुछ हम सोच सकते हैं जो आज तक हम सोचे ही नहीं हम खुद को एक लिमिटेशन के अंदर लख लेते हैं ये सोचते हैं एक लिमिटेड काम ही हम कर सकते हैं उससे ज़्यादा हम कर नहीं पाएंगे एक आदमे का एक महिने का सालरी होता है छे से साड़े छे हजार उसे एक दूसरी कमपनी में जॉब के लिए अफराता है जब सलरी की डिसकेशन होता है तो उसने कुल 10 से 11,000 बोलता है उसी में ही उसका पोस्टिंग हो जाता है लेकिन उसे बाद में पता चलता है कि जो लोग उसके साथ काम कर रहे हैं उनके सलरी उससे कुछ ज़्यादा है तो उसे तभी ये समझाता है कि जब सलरी के डिसकेशन हो रहा था तब अगर वो कुछ ज़्यादा बोल सकता था तो उसकी सलरी भी कुछ ज़्यादा हो सकता था उसने लिमिटेशन के हिसाब से सोचा इसलिए वो छोटा ही रहे गया तो अगर कुछ सोचने से सोच अच्छा होने से positive energy आ सकता है तो क्यों हम नहीं सोचेंगे बीच रास्ते से बापस चले जाना कोई फाइदा नहीं है क्योंकि बीच रास्ते से अगर आप बापस जाओगे तो उतनी देर जितनी दूर आप जाओगे उतनी दूर अगर आप आगे जाओगे तो आप success पा सकते थे सफलता हमारी परिचे दुनिया को करवाता है और असफलता हमें दुनिया का परिचे करवाता है सफलता ना गिरने में नहीं है सफलता बार बार गिर कर उठने में है विश्वास एक ऐसी चीज़े जो बिख्री हुई दुनिया को भी प्रकासित कर सकता है विश्वास पत्थर में भगवान बना सकता है और अभिश्वास भगवान का बनाया हुआ इंसान को भी पत्थर दिल का बना सकता है दूर दूर तक कोई भी रास्ता नजर नहीं आता क्यूंकि सफलता का रास्ता हमारा लिए तभी खुलता है जब हम उसके बिल्कुल ही करीम होते हैं परिश्रम करते रहो, सक्सस मिलेगा नहीं तो दजूर्वा मिलेगा अपने सपनों को कभी भी छोटा मत करो क्यूंकि जब तुम तुमारे सपनों के जलने की आग को बुझा दोगे इसका मतलब तुम जीते जी अत्महत्या कर लोगे हम जिन्देगी में उड़ते हैं या तो सिखते हैं गिरते कभी ने कोई भी काम को, जिस काम को तुम हर दिन सोचते हो उस काम को छोड़ो ही मत किनकी ऐसा ना हो कुछ साल बाद तुम्हें ये रिलाइज जोए कि अगर मैं उस वक्त को काम कर लेता तो साइद अज मेरा जिन्देगी कुछ और होता है गलतियां करने में कभी मर्द दरो जिबन में सफलता पाना है तो गलतियों को सफलता का एक हिसा ही समझो जिन्देगी में खुद का पहचान बनाना चाहते हो तो अकेला चलना सीखो संधर्थ और धर्य से कोई भी काम करोगे तो तुम हर मनजील को पार कर सकते हो तयारी करने में असफलता की मतलब है असफलता के लिए तयारी करना हर सुभा उठो और खुद को बोलो इतनी बात कहकर दिन की सुरुवात करो देखना बूश्ट के साथ चार जब हो के साथ आप दिन की सुरुवात करोगे तो पूरे दिन आपके लिए बहुत अच्छे से जाएगा और पूरे दिन अगर आपके अच्छे से गए हर दिन इसी तरह आप चार्जड़ होके मोटिवेटेड होके अगर आपका पूरा दिन जाएगा तो आपका पूरी जिन्देगी motivation से भर जाएगा सफलता आपके कदम चुमेगी जितनी भी बात मैंने बताई इसमें से कोई भी एक बात अगर आप अपने जीबर में implement कर दोगे तो आपके जिन्देगी कुछ change हो सकता है उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगे तो अगर अभी तक आप मेरे चैनल को subscribe नहीं किये हो तो कर दो आप लोगों के लिए ही मैं में मेहनत करता हूँ आप लोग मुझे support करोगे तो मेरा motivation बना रहेगा फिर से कुछ अच्छा कुछ नया लेकर आओंगा आपके लिए तब तक के लिए Keep Smiley, Good Bye